हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Techway Solution में। आज हम आपको मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल में जो aabkari vibhag में वैकेंसी निकली है उसका फॉर्म डालना सिखाएंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि इसी तरह की वीडियो का Notification आपको प्राप्त हो। आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हम कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर डालते हैं peb.mponline और एंटर कर देते हैं। यहाँ पर हमको फर्स्ट वाली ही वेबसाइट ओपन करना है। हम ओपन करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलता है। हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर लिखा है आवेदन पत्र। यहाँ पर हम आवेदन पत्र पर क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर लिखा है एक्साइज कांस्टेबल एग्ज़ाम 2020-22 और यहाँ पर जो घोषणाएं हैं उस पर हम क्लिक करते हैं और जो निर्देश हैं वो पढ़कर आगे बढ़ाने पर क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर सामान्य पंजीकरण क्रमांक मांगा गया है। यह पंजीकरण हमको जो Vyapam में प्रोफाइल क्रिएट करते हैं तब हमको रिसीव होता है। किस टाइप से हम प्रोफाइल बनाते हैं, यहाँ पर लिखा है प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन। हमने वीडियो ऑलरेडी बना दिया गया है, आपको आई बटन पे या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम प्रोवाइड करवा देंगे, आप वहां जाकर इसको आसानी से देख सकते हैं। हम यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालते हैं और डेट ऑफ बर्थ इनपुट करते हैं। डेट ऑफ बर्थ इनपुट करने के बाद हम कैप्चर कोड इनपुट करते हैं और सत्यापित कर आगे बढ़ाने पर क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं हमारा जो प्रोफाइल का डेटा है वो यहाँ पर कुछ इस टाइप से ओपन हो जाता है। अब हम स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर लिखा है आगे बढ़ाएं, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने पर कुछ हमारे इस टाइप से फंक्शन ओपन हो जाते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप किस कैटेगरी में आते हैं, जैसे भूतपूर्व सैनिक या हैंडीकैप में या फिर बिना वर्ग में। हम अगर आप हो ऑलरेडी किसी दिव्यांग वगैरह या भूतपूर्व सैनिक में तो वहाँ पर टिक करते हैं, अन्यथा हम यहाँ पर बिना वर्ग पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर लिखा है कि आप मध्य प्रदेश शासन के अधीन छंटनी शुदा कर्मचारी हैं, हम नहीं कर देते हैं। यहाँ पर है कि विक्रम पुरस्कार से सम्मानित हैं, खिलाड़ी हैं, तो अगर आप हो तो यस कर सकते हैं, अन्यथा नो कर देते हैं। जिसके बाद कि आप शासकीय निगम मंडल या स्वशासी संस्था में कर्मचारी या नगर सैनिक है, अगर हो तो यस कर देते हैं, अन्यथा हम नहीं कर देते हैं। इसके बाद किसी ने अगर आदिम जाति या अनुसूचित जाति या जनजाति पिछड़ा वर्ग में अंतरजातीय विवाह प्रोत्साहन योजना में पुरस्कृत है तो हाँ या नहीं में हम जवाब देते हैं।
इसके बाद हम क्लिक हर टू प्रोसेस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलता है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है, मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है। अगर आप यहाँ पर नहीं करोगे तो आप यहाँ लिखा हुआ है you can not apply because you have not पंजीयन of employment office state of Madhya Pradesh. इसके लिए हमको रोज़गार पंजीयन होना अनिवार्य है। पंजीयन किस टाइप से करते हैं, हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। हम आई बटन या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक प्रोवाइड करवा देंगे, तो आप वहां से जाकर आसानी से रोज़गार पंजीयन कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर हमारा जो पंजीयन नंबर है वो पंजीयन नंबर यहाँ पर हम दर्ज करते हैं। ये पंजीयन नंबर हम डेमो के लिए कर रहे हैं, किसी की ओरिजिनल जानकारी यहाँ पर फिल नहीं कर रहे हैं। अब यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है कि आपने पंजीयन कब किया है, तो जो आप पंजीयन कर रहे हो वो दिनांक हम यहाँ पर दर्ज कर देते हैं। इसके बाद ज़िला है, आप किस ज़िले से आपने रोज़गार पंजीयन किया है हम वह ज़िला दर्ज करते हैं। यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता है कि आपका ट्वेल्थ पास है या फिर पुरानी पद्धति में हायर सेकेंडरी या उसके समकक्ष होना चाहिए, तो हम हाँ कर देते हैं, क्योंकि नहीं करेंगे तो हम फॉर्म नहीं डाल पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर कुछ फिज़िकल न्यूनतम शारीरिक अर्हता होना चाहिए, जैसे पुरुष की 167.5 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए और महिला के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर, और सीना पुरुष के लिए इक्यासी और छियासी फुलाकर सेंटीमीटर होना चाहिए। तो हम इस पर हाँ करते हैं। इसके बाद हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर हमारी एज दिखाता है कि हमारी कितनी एज है यहाँ पर और क्या कैटेगरी है वो। इसके बाद यहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर का ऑप्शन है कि आपको मिनिमम चार एग्ज़ाम सेंटर देना है, तो हम यहाँ पर चूज़ कर लेते हैं चार एग्ज़ाम सेंटर। कोई सा भी आप अपने हिसाब से एग्ज़ाम सेंटर चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ लिखा है कि प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के पास शहर और केंद्र में परिवर्तन करने का पूर्ण अधिकार है। अगर यहाँ पर अवेलेबल होगा तो आपको एग्ज़ाम सेंटर मिल जाएगा या फिर परिवर्तन भी हो सकता है। इसके बाद यहाँ पर हम घोषणा पत्र पे जो जानकारी है वो रीड कर लेते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ाएं पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आगे बढ़ाएं पर क्लिक करते हैं तो कुछ यहाँ पर इस टाइप से ऑप्शन आता है। यहाँ पर हमारे आवेदन क्रमांक जनरेट हो जाते हैं और हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस टाइप का ऑप्शन आ जाता है, प्रोसेस टू पेमेंट। हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो ये हमारे पेमेंट के पोर्टल पर रीडायरेक्ट हो जाता है और यहाँ से हम इसको आसानी से पेमेंट कर देते हैं। पेमेंट करने के बाद जो रजिस्ट्रेशन स्लिप जनरेट होती है हम उसको फ्यूचर के हिसाब से संभाल कर रख लेते हैं।
यहाँ से हमारा फॉर्म कंप्लीट हो जाता है। यदि आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है और ऑलरेडी आप भूल गए हैं या फिर आपने फॉर्म डाला है और आप पेमेंट करने से पहले कहीं चूक गए हैं या कुछ एरर के कारण आप पेमेंट नहीं कर पाए हैं, तो हम यहाँ से स्क्रॉल डाउन करते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है भुगतान न किए गए आवेदन या आवेदन की स्थिति जांचें या फिर आवेदन संख्या खोजें। यहाँ पर हम आसानी से चेक कर सकते हैं हमारा registration number, date of birth और पासवर्ड डाल करके हमारा भुगतान हुआ है या नहीं हुआ है। या फिर आपको एप्लीकेशन नंबर अगर नहीं पता है तो हम यहाँ पर आवेदन संख्या खोजे पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर कुछ इस टाइप से जो सभी फॉर्म है वो ओपन हो जाते हैं। हम उसमें से एक सिलेक्ट कर लेते हैं और उसके आधार पर हम यहाँ पर अपनी जो बेसिक डिटेल है, जैसे आवेदक का नाम, सरनेम, पापा का नाम, जन्म दिवस, कैटेगरी और मध्य प्रदेश के मूल निवासी है या नहीं है, इस टाइप के हम ऑप्शन डालकर इसमें आसानी से सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आज का हमारा वीडियो aabkari vibhag में फॉर्म डालने का? यदि आपको कुछ परेशानी आ रही हो तो आप हमको कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।